हेलो स्टूडेंट्स, मैं Vivek Sharma, assistant professor sociology, राजकीय महाविद्यालय चौमेला, आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने महाविद्यालय के यूट्यूब चैनल पर। आज हम बीए सेकेंड ईयर sociology से सेकंड पेपर सामाजिक विचारकों में कार्ल मार्क्स के द्वंद्वात्मक भौतिकवाद पर चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद मार्क्स के विचारों का मूल आधार था। आपके अनुसार विश्व की सभी समस्याओं के समाधान में यह हमारा पथ प्रदर्शन करता है। द्वंद्ववाद की धारणा मार्क्स ने हीगल से ग्रहण की थी। हीगल मार्क्स के गुरु एवं मार्गदर्शक थे। हीगल से मार्क्स ने बहुत कुछ सीखा। जहाँ तक द्वंद्वात्मक दर्शन का प्रश्न है, मार्क्स पर हीगल का स्पष्ट प्रभाव है। हीगल ने इतिहास की जो द्वंद्वात्मक व्याख्या की, उससे मार्क्स भी प्रभावित थे। सन 1836 में जब मार्क्स ने बर्लिन विश्वविद्यालय में प्रवेश लिया, तब हीगल की मृत्यु हो चुकी थी, किंतु हीगल के द्वारा प्रतिपादित आत्मा एवं द्वंद्ववाद से संबंधित विचारों का दबदबा विश्वविद्यालय में छाया हुआ था। मार्क्स ने भी इस विश्वविद्यालय में हीगल के विचारों का गहन अध्ययन किया और आप युगा युवा हीगलवादी नामक संगठन के सदस्य बन गए। मार्क्स ने हीगल के द्वंद्ववादी दर्शन का बाह्य आवरण तो स्वीकार किया, किंतु उसकी अंतर्वस्तु आत्मा को नहीं। यही नहीं, बल्कि उन्होंने हीगल के विचारों से भिन्न विचार प्रकट किए और हीगल के दर्शन की आलोचना की। हीगल के आदर्शवादी विचारों के स्थान पर मार्क्स ने द्वंद्वात्मक भौतिकवाद का प्रतिपादन किया। मार्क्स के द्वंद्वात्मक भौतिकवाद को समझने से पहले हमें हीगल के द्वंद्ववाद को जान लेना आवश्यक है, तभी हम अच्छे से मार्क्स के द्वंद्वात्मक भौतिकवाद को समझ पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम हीगल के द्वंद्वात्मक विचारों को जान लेते हैं। द्वंद्ववाद द्वंद्ववाद अंग्रेजी के डायलेक्टिक शब्द का हिंदी अनुवाद है, जो कि ग्रीक भाषा के शब्द डायलेगो से बना है, जिसका क्या अर्थ होता है? वाद, विवाद करना, शास्त्रार्थ करना अथवा तर्क वितर्क करना। द्वंद्ववाद वास्तव में विरोधी व्यक्तियों द्वारा प्रस्तुत तर्क में विरोधाभास बताकर तथा उसका समाधान करके सत्य तक पहुंचने की कला होती है। प्राचीन समय में इस शब्द का प्रयोग इसी अर्थ में किया जाता था। उस समय विद्वानों का विचार था कि किसी भी प्रकार के मत या विचार में विरोध प्रकट होना अथवा उसके विपरीत मतों का होना सत्य तक पहुंचने का सही मार्ग है। एक विषय के पक्ष और विपक्ष के मतों के संघर्ष को ही द्वंद्व कहा जाता था। चिंतन की यह द्वंद्ववादी प्रणाली का प्रयोग प्रकृति के विकास को समझने के लिए किया गया था। द्वंद्ववाद की प्रक्रिया का उल्लेख हीगल ने अपनी पुस्तक फिलोसफी ऑफ राइट में किया था।
हीगल आत्मवादी या आदर्शवादी दार्शनिक थे। लुडविग फायरबाख हीगल और मार्क्स के बीच की कड़ी हैं। मार्क्स का द्वंद्वात्मक भौतिकवाद इन दोनों के दर्शन से संबंधित एवं उद्गमित है। कुछ विद्वानों का मत है कि मार्क्स का द्वंद्वात्मक भौतिकवाद हीगल के द्वंद्ववाद एवं फायरबाख के भौतिकवाद का समन्वय मात्र है, जबकि कुछ इस बात का खंडन करते हैं। तो चलिए हम अब हीगल के द्वंद्ववाद की विशेषताओं को जान लेते हैं। उन्होंने अपने द्वंद्ववाद संबंधी क्या विचार प्रकट किए थे उन पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। सबसे पहले जो उनकी विशेषता थी उनके ही द्वंद्ववाद की, वो उनके विचार थे कि विश्व निरंतर प्रवाह की स्थिति में है। यह प्रवाह वाद, प्रतिवाद और संवाद से गुजरता है। हीगल का मत है कि मानव समाज का विकास निरंतर होता रहता है, जिसके परिणाम स्वरूप मनुष्य का विकास भी निरंतर होता है। संपूर्ण विश्व विकास की एक प्रक्रिया है, यह निश्चित बिंदु की ओर गतिमान रहता है। विकास की सारी प्रक्रिया तार्किक है और वह तार्किक नियमों द्वारा शासित होता है। हीगल इस बारे में कहते हैं कि यह कोई पागल या अनियंत्रित या निरर्थक प्रवाह नहीं है, अपितु यह व्यवस्थित विकास है, एक उन्नति है। हीगल ने विश्व के विकास को संघर्ष एवं द्वंद्ववाद के आधार पर स्पष्ट किया है। हीगल ने द्वंद्ववाद में परिवर्तन की तार्किक प्रक्रिया को वाद, प्रतिवाद एवं संवाद द्वारा व्यक्त किया है। आरंभ में वाद होता है जो स्वयं विरोधाभास को जन्म देता है, और इस विरोधाभास को हम क्या कहते हैं? प्रतिवाद कहते हैं। संसार में प्रत्येक वस्तु की प्रतिवादी वस्तु अवश्य होती है और इन दोनों में संघर्ष से तीसरी वस्तु जो जन्म लेती है उसे हम संवाद कहते हैं। यह संवाद भी एक अस्थायी परिस्थिति है। थोड़े समय बाद संवाद पुनः वाद बन जाता है और इसका भी कोई ना कोई प्रतिवाद पैदा हो जाता है। फिर वाद और प्रतिवाद में पुनः संघर्ष होता है जिसका अंत संवाद में होता है। इस प्रकार वाद, प्रतिवाद और संवाद में निरंतर क्रम में विश्व गतिमान रहता है, विकसित होता है। इस प्रकार विकास क्रम पेच की गरारियों की तरह टेढ़ी मेढ़ी चक्रधार परंतु ऊपर की ओर जाने वाली रेखाओं की तरह होता है। इसका प्रत्येक चक्कर वाद, प्रतिवाद और संवाद के त्रय से मिलकर बनता है। प्रत्येक कड़ी पहले कड़ी का विलोम करती है, परंतु साथ ही नई कड़ी को जन्म देती है और उसे ऊंचा उठा देती है। इस संदर्भ में पोपर ने लिखा है कि प्रत्येक तार्किक संवाद दो विरोधी विचारों वाद और प्रतिवाद से प्राप्त होता है। हीगल ने द्वंद्ववाद की यह धारणा फिक्टे से ग्रहण की थी। फिक्टे ने लिखा है कि प्रत्येक तर्क की तीन अवस्थाएं होती हैं, वाद, प्रतिवाद और संवाद।
द्वंद्ववाद की इस प्रक्रिया को समझने के लिए एंजल्स ने कई उदाहरण दिए। उनमें से कुछ को हम जान लेते हैं, जैसे कि प्रथम उदाहरण के रूप में जौ का दाना लिया जा सकता है। जौ का दाना वाद है, जब उसे ज़मीन में बोया जाता है तो गर्मी और नमी के कारण वह गलकर नष्ट हो जाता है और अंकुरित होता है। यह उसका प्रतिवाद है। अंकुरित होकर वह पौधा बनता है, उसमें फूल और दाने आते हैं और एक दाना अनेक दानों को जन्म देता है। यह संवाद है। दूसरी उदाहरण के रूप में हम तितली को ले सकते हैं। तितली एक वाद है, उसका अंडे से निकलना प्रतिवाद है और अनेक अवस्थाओं से होते हुए उसके द्वारा अंडे देना और समाप्त हो जाना संवाद है। एक और उदाहरण से हम इसे समझ सकते हैं, जो चट्टाने चट्टाने वाद हैं, जो धूप, पानी, आंधी, तूफ़ान और ठंड आदि से टूटती रहती हैं और कणों के रूप में बहकर समुद्र में जाना प्रतिवाद है तथा समुद्र में फिर चट्टान का रूप धारण कर लेना संवाद है। इन्होंने जो अगली द्वंद्ववाद की विशेषता बताई है, वह है गति विरोधों से संघर्ष पर निर्भर करती है। गति जो है विरोधों के संघर्ष पर निर्भर करती है। द्वंद्ववाद का दूसरा नियम विरोधी तत्वों का आंतरिक संघर्ष है, जो विकास और गतिशीलता का मुख्य कारण है। हीगल कहते हैं कि प्रत्येक वस्तु में उसके विरोधी गुण और तत्व रहते हैं। इसे स्पष्ट करने के लिए चुंबक का उदाहरण दिया जा सकता है। चुंबक में दो विरोधी ध्रुव, उत्तरी और दक्षिणी, सदैव विद्यमान रहते हैं। ये विरोधी हैं, फिर भी उन्हें एक दूसरे से पृथक नहीं किया जा सकता। ये दोनों ही ध्रुव चुंबक के अत्यधिक छोटे एवं बहुत बड़े दोनों कणों में विद्यमान रहते हैं। तीसरी जो इसकी विशेषता है द्वंद्ववाद की, वो है मात्रात्मक से गुणात्मक परिवर्तन। द्वंद्ववाद का तीसरा नियम मात्रात्मक से गुणात्मक परिवर्तन का है। वाद और प्रतिवाद के संघर्ष के कारण उत्पन्न परिवर्तन संवाद में केवल मात्रा से ही परिवर्तन नहीं होता, वरन गुणों में भी परिवर्तन होता है। उदाहरण के लिए पानी को यदि 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म किया जाता है तो वह भाप बनेगा। पानी का भाप बन जाना तथा शक्ति के रूप में परिवर्तन गुणात्मक परिवर्तन है। इसी प्रकार इसी पानी को ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड तक ठंडा करने पर यह बर्फ़ बन जाता है। पानी का बर्फ़ बनना ही गुणात्मक परिवर्तन है। भाप और बर्फ़ के गुण पानी से भिन्न है। इस प्रकार द्वंद्ववाद में वस्तु में मात्रात्मक परिवर्तन होते हैं। विश्व का निर्माण विचारों से होता है। हीगल एक आदर्शवादी दार्शनिक थे। उनका मत है कि विश्व का निर्माण चिंतन की प्रक्रिया से होता है। विचार ही वास्तविक जगत का निर्माण करते हैं। विवेक ही विश्व में सत्ताधारी है। उसके कारण ही मानव और विश्व का अस्तित्व संभव है। विवेक ही विश्व को नियंत्रित करता है और इतिहास की प्रक्रिया आवश्यक रूप से एक विवेकपूर्ण प्रक्रिया है। विचारों का विकास ही विश्व का विकास है। हीगल के द्वंद्ववाद के विकास का कारण विचार आत्मा या विश्वात्मा है। आत्मा स्वयं अपने अंतर्विरोधी प्रवृत्ति से संघर्ष करती रहती है। यह संघर्ष क्यों होता है, इसका उत्तर देते हुए हीगल कहते हैं कि आत्मा अपने आदर्शों की प्राप्ति के लिए आगे बढ़ने का प्रयत्न करती है और विरोधी प्रवृत्ति उसे आगे बढ़ने से रोकती है। यह प्रतिवाद की स्थिति है। इस स्थिति में दोनों में संघर्ष होता है।
किंतु यह संघर्ष अनिश्चित समय तक नहीं चलता, वरन एक ऐसी स्थिति भी आती है जब जब संघर्ष क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है और इन दोनों के संयोग से तीसरी अवस्था संवाद पैदा होती है, जिसमें दोनों अवस्थाओं का सम्मिश्रण होता है। मानवीय इतिहास में जो कुछ भी हो रहा है, वास्तव में यह वह नहीं है जो हमें दिखाई देता है, परंतु यह निरपेक्ष विचार की वास्तविकता है। दूसरे शब्दों में हीगल के सिद्धांत के अनुसार बाह्य विश्व आंतरिक विचारों का ही प्रतिबिंब होता है। मानव इतिहास को अगर देखा जाए तो सभ्यता का प्रत्येक चरण एक वाद है, जो कि अपूर्ण और अपर्याप्त विचारों का सूचक है, परंतु अपूर्णता का अर्थ है कि विचार का दूसरा पक्ष भी हो सकता है, जो कि पहले चरण का विरोधी है। इन दो विपरीत शक्तियों में संघर्ष को रोका तो नहीं जा सकता, क्योंकि मानव मस्तिष्क और मानवीय सभ्यता विरोधी को समाधान के बिना स्वीकार नहीं करते। वाद तथा प्रतिवाद के इस संघर्ष के परिणाम स्वरूप संवाद उत्पन्न होता है, जिसमें दोनों के ही तत्व पाए जाते हैं। यह संवाद एक नए संघर्ष के लिए फिर वाद के रूप में का, वाद का रूप ग्रहण कर लेता है तथा इस प्रकार यह क्रम निरंतर चलता रहता है तथा मानव जाति या मानव समाज की प्रगति भी निरंतर द्वंद्ववादी प्रक्रिया से होती रहती है। तो बच्चों, आज हमने हीगल के द्वंद्ववादी विचारों को समझने का प्रयास किया, जिसमें हमने वाद, प्रतिवाद और संवाद पर विस्तार से चर्चा की। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको हीगल का द्वंद्ववाद अच्छे से समझ में आया होगा। मेरे अगले वीडियो में हम मार्क्स के द्वंद्ववाद द्वंद्वाद द्वंद्वात्मक भौतिकवाद पर विस्तार से चर्चा करेंगे। मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।